हेलो फ्रेंड्स, मैं अनु स्वागत करती हूँ आप सबका अपने YouTube चैनल पर जिसका नाम है anuscreativity and vlogs। तो फ्रेंड्स, आज है संडे और आज है मतलब संडे का दिन है और मॉर्निंग का टाइम है और अभी टाइमिंग हो रही है पौने नौ बज रहे हैं और मैं रेडी हो चुकी हूँ और मैंने पहनी है साड़ी और मैंने ना हल्का सा कार्डिगन डाल लिया था क्योंकि थोड़ा सा ना ठंड है बाहर और मैंने ये वाला मंगलसूत्र डाला था जो मैंने आपके साथ शेयर किया था, मैं मथुरा से लेकर आई थी वो। और बच्चे मेरे दोनों रेडी हो चुके हैं और आप सोच रहे होंगे कि ये कहाँ जा रही है। तो फ्रेंड, मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मेरी सासू माँ जी हैं, उनका ऑपरेशन हुआ था आंखों का, तो मैं उन्हें देखने जा रही थी। और एक आज ख़ास बात और भी है, हम पूरी फैमिली जा रहे हैं क्योंकि मेरी सासू माँ जी और मेरे ससुर जी की एनिवर्सरी भी है आज, मैरिज एनिवर्सरी। तो हम लोग वहाँ पर एनिवर्सरी भी सेलिब्रेट करने जा रहे हैं और मैंने उनके लिए क्या गिफ्ट लिया है वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो इसलिए वीडियो पर पूरा बनाए रहिएगा आप लोग एंड तक। तो कैसे कैसे हम लोग गए, क्या क्या हमने सेलिब्रेशन किया, वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगेगा, बहुत इंजॉय करोगे आप लोग। और अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक करें, वीडियो को कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसा लगा आपको वीडियो। दोनों बच्चे मेरे जा चुके हैं नीचे और अभी देखिए सनी सो रहा है, इसको मुझे ऐसे ही लेके जाना पड़ेगा गोद में उठा के, क्योंकि मुझे इसकी नींद तोड़ने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है कि इसकी मैं नींद ख़राब करूं, क्योंकि बच्चा है छोटा, सो रहा है तो सोने दो। और मेरे हस्बैंड का <laughs> बार बार मुझे यही वो रहता है कि मैंने बाल बहुत छोटे करा लिए, सच में बहुत छोटे हो गए इस बार बाल मेरे, मुझे खुद भी आइडिया नहीं था। और जब ये बाल सूख जाते हैं ना, कर्ली हेयर है, जब ये सूख जाते हैं तो इनका ना गुच्छा सा बन जाता है, मुझे खुद अच्छे नहीं लगते अपने बाल। तो ये मिस्टेक आप लोग कभी ना करें कि कहीं जाने से पहले आप कुछ भी नया हेयर कट ट्राई ना करें। कहीं भी निकलने से पहले, कहीं भी जाना है तो आप हफ्ते दस दिन पहले कटिंग कराएं अपनी। और मुझे अपने बाल बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे हैं और हस्बैंड मेरे <laughs> बार बार मुझे इसी बात के लिए टोकते रहते हैं <laughs> कि तुम्हारे बाल बहुत छोटे हो गए, बहुत छोटे हो गए। <laughs> तो चलिए फिर फ्रेंड्स, करते हैं अपने वीडियो को स्टार्टिंग और मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद।
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold Me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
तो फ्रेंड्स देखिए अब हम लोग पहुंच चुके हैं और अभी हम जा रहे हैं ऊपर। तो आप लोग भी चलिए हमारे साथ, एंजॉय करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। तो ये है मेन गेट और तो हम पहुंच गए ऊपर। तो यहाँ पर देखिए सनी गया हुआ है अपनी चाची की गोदी में और सनी को हम ऐसे ही ले आए थे सोते हुए नाइट सूट में। और ये है कुहू, मेरी दौरानी की बेटी, और ये देवर का बेटा है, मेरी दौरानी का बेटा मतलब। और ये है मेरी सासू माँ जी। और इधर देखिए सनी खेल रहा है अपने चाचा के साथ, वो खेल रहा है। बच्चों का ना यही होता है, कहीं भी जाते हैं तो टॉय ले के खुश हो जाते हैं। और इन्होंने बहुत इंजॉय किया, बच्चों ने सारे टॉय वगैरह सब निकाल लिए थे, बहुत इंजॉय किया था। और इधर देखिए सभी लोग इकट्ठा हो गए थे। और यहाँ पर मैं लेकर खड़ी थी गिफ्ट, तो वो तो मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ कि क्या था। तो यहाँ पर मैंने मम्मी को दिया गिफ्ट, तो मम्मी को ये ना बहुत ही पसंद आया था, बहुत ही अच्छा लगा था और सभी को अच्छा लगा था ये गिफ्ट। और अगर आप लोग भी कुछ ऐसा सोच रहे हैं देने के लिए किसी को, तो आप लोग बिल्कुल दे सकते हो, बहुत ही पसंद आया था सभी को। और यहाँ पर सभी लोग थे तो साथ में थे सब लोग, तो अच्छा भी लगता है कुछ ऐसा करते हैं तो। तो यहाँ पर हम बोल रहे थे मम्मी को कि आप खुद से ओपन करो, मम्मी ने बोला कि नहीं तुम ही लोग ओपन कर दो। तो मैंने खुद से पैकिंग किया और खुद ही निकालना पड़ रहा है मुझे। और अभी मम्मी देखकर खुश हो गई थी इसे। तो आप लोगों को बताना मुझे कैसा लगा था आपको ये आइडिया मेरा।
और गिफ्ट कैसा लगा आप लोगों को। और अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें विद बेल बटन, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। तो अभी मैंने दे दिया था मम्मी को ये गिफ्ट, तो मम्मी बहुत खुश हो गई थी इसे देखकर, क्योंकि काफ़ी अच्छा था, पूरी फैमिली थी इसमें, सभी साथ में थे, तो इसलिए भी थोड़ा सा अच्छा लगा ये। और आप लोगों को कैसा लगा आप लोग बताना मुझे। और इधर देखिए हमारी बच्चा पार्टी सारी बैठी हुई थी रूम में, खेल रही थी खिलौनों से, जिसको जो भी हाथ में लगा उन सबसे ही खेल रहा था। बच्चों का यही होता है ना, जो भी होता है साथ, मतलब खिलौने कोई भी हो, किसी के यहाँ पर जाते हैं तो जो भी टॉय मिलते हैं वही खेलने लग जाते हैं। तो ऐसा ही कुछ था इन बच्चों का भी। इन्हें यहाँ पर आके ना बहुत सारे खिलौने मिल गए थे, तो बहुत सारे खिलौनों को देखकर बच्चे खेलने में लग गए थे सारे। ये देखिए मेरी बेटी बड़ी वाली। तो बच्चों का यही होता है, कहीं भी जाते हैं खिलौने निकाल कर बैठ जाते हैं फैलाकर। और अभी ना आपको मक्खियों के लिए एक नुस्खा बताने वाली हूँ। यहाँ पर एक पॉलीथीन में सिंपल पानी को हैंग कर दो करके पिन्नी में, तो उससे मक्खियाँ भाग जाती हैं। तो और इधर देखिए सिंपल सा एक स्टिकर लगाया हुआ था थ्री डी वाला, जो यहाँ पर मेरी देवरानी ने फ्रिज के ऊपर, तो सनी ने उसे निकाल दिया सारा। और इधर हम कर रहे थे नाश्ता, तो आप लोग भी कर लीजिए हमारे साथ में नाश्ता। तो नाश्ते में देख लीजिए ब्रेड पकौड़े हैं और नमकीन बिस्किट, तो आप लोग भी कर लीजिए नाश्ता। और ब्रेड पकौड़े बहुत अच्छे थे। और इधर बच्चे खा रहे थे खाना, तो बच्चों को सबको ना नीचे बिठा दिया था, जैसे कन्या जी आते हैं ना वैसे सारे बच्चे एक साथ बैठकर खाना खा रहे थे। बच्चों का यही होता है, जब साथ में होते हैं तो सब खा लेते हैं। और इधर बन रही थी पूरियाँ, आलू गोभी की सब्जी थी, पूरी थी, दाल चावल थे बच्चों के लिए, तो सभी ने खाना खा लिया था। तो आप लोग भी खा लीजिए खाना। और इधर देखिए सनी बेड पर चढ़ रहा था, क्योंकि ये बेड ना सोफ़ा कम बेड था और ये काफ़ी थोड़ा नीचा था हाइट में, तो सनी फिर इस पे चढ़ रहा था, उतर रहा था बार बार और खेल रहा था। और फिर उसके बाद ना इसने टॉय भी ले लिया था यहाँ पर ऊपर चढ़कर, तो यहाँ पर ये ले ली थी इसने, डॉल हाउस ले लिया था और इससे खेल रहा था। और खेलते खेलते पता नहीं इसके दिमाग में क्या आया कि इसके ऊपर चढ़कर बैठ गया।
ये देखिए, मुझे हँसी आ गई इसकी हरकत को देखते हुए। बच्चों को यही होता है ना, बच्चों को कोई भी खिलौना मिलता है तो उससे खेलने लगते हैं, पर इसका थोड़ा उल्टा ही था, ये खेलने की बजाय उसके ऊपर चढ़कर बैठ गया था। वो भी क्या करे, बच्चा है तो उसको समझ में नहीं आता कि क्या खेलना है क्या नहीं खेलना है। उसको तो बस ये लगता है कि खिलौना है और बस ऐसे ही खेलना है। और इधर हम लेडीज़ों की ना एक कमज़ोरी होती है शॉपिंग, तो वहाँ जाकर ना देवरानी ने भी नहीं बताया कि एक अच्छी सी शॉप है और चलो चलते हैं, देख के आते हैं कुछ नया हो तो। तो मैं चली गई थी उनके साथ शॉपिंग करने के लिए, तो वहाँ से मुझे एक दो चीज़ें मिली थी, मैं ले आई थी। तो वो मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगी कि मैं क्या लेकर आई थी। और हम लेडीज़ों की ये कमज़ोरी होती है ना कि कहीं पर भी कुछ भी अच्छा दिखता है या नया लेने की चाहत में चल पड़ते हैं शॉपिंग लेने करने के लिए। और अभी हम लोग आ रहे थे वापस। वहाँ पर ना या तो आप फिर मॉल वगैरह में ही जाते हैं, वहाँ पर शॉप नहीं होती हैं वैसे मोस्टली, या तो मॉल वगैरह में ही जाना होता है शॉपिंग करने के लिए, और या फिर मतलब मार्केट लगती है तो वहाँ से ले सकते हो आप। ऐसे शॉप वगैरह होती नहीं है ज़्यादा वहाँ पर। तो ये थी तो हम लोग चले गए थे। और अभी हम लोग कर रहे थे एनिवर्सरी सेलिब्रेट, तो केक लगा दिया था, तो अभी केक कटिंग होगी, तो आप लोग भी आ जाइए, करते हैं साथ में मिलकर सेलिब्रेट। पहली बार पूरी फैमिली एक साथ थी, मतलब सारी फैमिली एक साथ बैठकर सेलिब्रेट कर रहे थे, तो अच्छा लग रहा था काफ़ी। क्योंकि मोस्टली क्या होता है ना, मम्मी वहाँ पर रहती हैं देवर के पास, पापा हमारे पास होते हैं एनिवर्सरी के टाइम पर, तो नहीं हो पाता साथ में। लेकिन इस बार ऐसा हुआ कि पहली बार हम लोग साथ में थे सभी लोग, बहुत अच्छा लगा था। बस एक दीदी की कमी थी, मेरी ननद की, वो नहीं आ पाई थी, तो कुछ प्रॉब्लम थी उनको उनके घर में, तो शायद वो इस वजह से नहीं आ पाई थी, उनको कहीं और जाना था। और ये देखिए बच्चों ने कटवा दिया केक। बच्चों को बहुत खुशी होती है ऐसे ऐसे काम देख करने में ना, बच्चों को बहुत इंजॉय मिल कर इंजॉयमेंट होती है। तो ये देखिए छोटी छोटी सी चीज़ें बच्चे <laughs> उठा लिया, देखिए क्या उठाया इसने। ये ना फ्रूट केक था और केक बहुत यम्मी था, बहुत टेस्टी था। तो अभी केक कटिंग हो चुकी है, तो अभी बच्चे सारे खाएंगे केक। और यहाँ पर मैं भी आ गई थी, क्योंकि मैं शूट कर रही थी तो मैं कैमरा नहीं, मैं नहीं आ पाई थी सामने।
और सभी लोग करेंगे इंजॉयमेंट सभी ने खाया, अभी मैं केक कटिंग करके दूँगी सबको तो सभी लोग केक भी खाएँगे। तो आ जाइए, केक खा लेते हैं तो मैं सभी को प्लेट में सर्व करके दे दूँगी केक। और बच्चों को ना ये फ्रूट्स वगैरह ना ऊपर से लगा कर दिए थे सभी को, वरना ये उठा उठा कर केक के ऊपर से सारा ले जाते। बच्चों को यही होता है ना कि कुछ भी चीज़ है तो उठा लो इन केक के ऊपर से डेकोरेशन जो भी है ना तो वो जो अच्छी अच्छी डेकोरेशन है वो उठा लेते हैं बच्चे। और अभी हम लोग जा रहे हैं घर अपने तो निकल लिए अब हम घर से। तो मम्मी तो आएँगे अब होली पर, ये लोग होली पर आएँगे अब हमारे घर पर। तो होली पर सेलिब्रेशन होगा अब तो। तो बस अब हम लोग निकल लिए हैं। तो अभी हम नीचे जा रहे हैं। पता है क्या, कहीं भी जाते हैं तो वहाँ पर कुछ नया देखने के लिए मिल ही जाता है या नया देखते हैं तो मिल अच्छा भी लगता है। और ये है मेरी देवरानी की बेटी तो ये आगे आगे चल रही थी। और यहाँ पे ना घर के बाहर पार्क था एक बड़ा सा, जिसमें बच्चे चले जाते हैं खेलने के लिए और घर के बाहर एक स्कूल भी है। यहाँ पर ये सामने स्कूल है, स्कूल के बराबर में पार्क है। बहुत अच्छा व्यू है मतलब वहाँ का। अच्छा लगता है काफ़ी, ये पार्क है, देखिए पीछे पेड़ खड़े हैं ना, ये पार्क है, काफ़ी बड़ा पार्क है यहाँ पर। घर के सामने ही पार्क है और घर के सामने ही स्कूल है और इधर बिल्डिंग बनी हुई है, आप देख सकते हो। तो अभी हम सब लोग जाएँगे गाड़ी में बैठकर तो अपने घर। तो आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि वीडियो कैसा लगा आप लोगों को। और इधर मम्मी देख रही थी हम सबको। तो बस चलिए इसी के साथ कर लेते हैं अपना वीडियो का एंड और मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ और शेयर करें मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।